नमस्कार, मैं हूं आशुतोष और आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Satya Hindi dot com में खास कार्यक्रम आशुतोष की बात में आपका स्वागत है। बातचीत शुरू करने के पहले एक छोटी सी अपील। सत्य हिंदी डॉट कॉम एक कोशिश है ईमानदार और निडर पत्रकारिता की। हम अपने उन लाखों दर्शकों के शुक्रगुजार हैं जो हमारे कार्यक्रमों को बहुत ध्यान से देखते हैं, हमारा मनोबल बढ़ाते हैं। उनसे एक छोटी सी अपील करना चाहते हैं। अपील इतनी सी है कि आप न केवल हमारे कार्यक्रमों को देखें बल्कि आप सत्य हिंदी को अगर संभव हो सके तो थोड़ी आर्थिक मदद भी करें, हमारे लिए बहुत बड़ी मदद होगी। साथ ही साथ सत्य हिंदी का मोबाइल ऐप भी आप डाउनलोड करें। और अब हम आज की बातचीत शुरू करते हैं। दरअसल मसला तो वैसे अडानी से ही जुड़ा हुआ है, लेकिन अब एक नया नैरेटिव देश के अंदर खड़ा करने की कोशिश की जा रही है। वो नया नैरेटिव ये है कि दरअसल नरेंद्र मोदी की सरकार को डिस्टेबलाइज करने के लिए, नरेंद्र मोदी की सरकार को कमजोर करने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय साजिश चल रही है। आप सब लोगों को याद होगा कि जब अडानी के मामले पर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी तो अडानी की तरफ से जो रिएक्शन आया था उसका एक प्रमुख पहलू यही था कि ये भारत के खिलाफ एक षड्यंत्र है। अब इसमें एक नया एंगल जुड़ गया है। नया एंगल इससे जुड़ गया है क्योंकि अमेरिका के एक बहुत ही मशहूर उद्योगपति हैं जिनका नाम है जॉर्ज सोरस। जॉर्ज सोरस वैसे तो बहुत ही विवादास्पद व्यक्ति हैं और उनको लेकर तरह तरह की कॉन्स्पिरेसी थियरीज दुनिया भर में चलती रहती है कि वो तमाम सरकारों को अस्थिर करने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है कितनी सच्चाई नहीं है अभी तक इस बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। लेकिन इन्हीं जॉर्ज सोरस ने ये टिप्पणी की है भारत सरकार के ऊपर और वो अडानी से जुड़ी हुई है, और उनकी टिप्पणी के संदर्भ में देश की कैबिनेट मिनिस्टर स्मृति ईरानी ने पलट कर तगड़ा वार किया और उन्होंने कहा कि दरअसल जॉर्ज सोरोस जो है एक अंतर्राष्ट्रीय साजिश का हिस्सा है और भारत को, मोदी सरकार को उखाड़ने की साजिश में वो शामिल है। सबसे पहले आपको बता देते हैं कि जॉर्ज सोरोस ने कहा क्या जिसकी वजह से भारत सरकार भड़की हुई है, उनके कैबिनेट मिनिस्टर भड़के हुए हैं। जॉर्ज सोरोस ने का कहना है कि भारत का मामला दिलचस्प है, लोकतंत्र है, इसके नेता नरेंद्र मोदी लोकतांत्रिक नहीं है, मुसलमानों के खिलाफ हिंसा की वजह से वो सत्ता के शिखर पर पहुंचे हैं। इसके अलावा जॉर्ज सोरोस ने कहा है कि मोदी के बंद यानी क्लोज और ओपन, यानी जो लोकतांत्रिक समाज है और जो डिक्टेटोरियल समाज है, मोदी के बंद और खुले दोनों समाजों से नजदीकी रिश्ते हैं। भारत क्वाड का सदस्य है लेकिन रूस से काफी कम दाम पर तेल लेता है और काफी पैसा बनाया है। इसके बाद जॉर्ज सोरोस ने यह कहा कि अर्दोआन, अर्दोआन दरअसल टर्की के राष्ट्रपति हैं, अर्दोआन और मोदी में काफी समानता है। हाल तक मोदी की सत्ता पर पकड़ मजबूत थी। अर्दोआन ने टर्की की अर्थव्यवस्था को बिगाड़ दिया है। मई में उन्हें चुनाव का सामना करना है, उनकी पूरी ऊर्जा चुनाव जीतने पर लगती है।
इसके बाद जॉर्ज सोरोस ने जो बात कही, दरअसल यही बात ऐसा लगता है जैसे केंद्र की सरकार को चुभी है और इसकी वजह से उन्होंने तगड़ी जवाबदारी की है। मोदी और बड़े उद्योगपति अडानी करीबी साथी हैं, उनकी किस्मत आपस में जुड़ी है। अडानी एंटरप्राइजेज ने शेयर बाजार से पैसा उठाने की कोशिश की लेकिन नाकाम रहे। अडानी पर शेयर बाजार को मैनिपुलेट करने का आरोप है, लेकिन ताश के पत्तों की तरह उनका स्टॉक गिर गया। मोदी इस बारे में चुप है, लेकिन उन्हें विदेशी निवेशकों और संसद को जवाब देना होगा। इसके साथ साथ जो आखिरी बात जॉर्ज सोरोस ने कही है, आ, उनका कहना यह कि जो अडानी का प्रकरण है, इससे भारतीय संघवादी यानी फेडरल गवर्नमेंट, इससे भारतीय संघवादी सरकार पर मोदी की पकड़ कमजोर होगी और संस्थागत सुधारों के लिए रास्ता खुलेगा। यानी जॉर्ज सोरोस का कहना है कि अडानी का जो मसला है उसकी वजह से नरेंद्र मोदी कमजोर हुए हैं और चूंकि कमजोर हुए हैं इसलिए यहां से डेमोक्रेटिक रिफॉर्म की जो है एक प्रक्रिया शुरू होगी। जाहिर सी बात है, पिछले दिनों हम आपके दर्शकों को बता दें कि जब अडानी का मसला आया था उन दिनों ऑर्गेनाइजर मैगजीन में एक स्टोरी छपी थी और उस स्टोरी की शुरुआत भी जॉर्ज सोरोस से ही हुई थी और उसके बारे में यही कहा गया था कि दरअसल अडानी का जो स्टॉक गिरा है उसका और जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट है वो एक अंतर्राष्ट्रीय साजिश का हिस्सा है और उस साजिश की सूत्रधार कहीं ना कहीं जॉर्ज सोरोस है। आ, इस जाहिर सी बात है जब जॉर्ज सोरोस का बयान आया तो स्मृति ईरानी सामने आई, प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने एक तरीके से बहुत तगड़ी बातें कही। उन्होंने कहा भारत के लोकतांत्रिक संस्थाओं को बर्बाद करने का यह ऐलान है। भारत ने हमेशा अंदरूनी मामलों में दखल देने वालों को जवाब दिया है और इस बार भी देगा। हर भारतीय से अपील है कि वह ऐसों को मुंहतोड़ जवाब दे। फिर उन्होंने कहा इस आदमी ने बैंक ऑफ इंग्लैंड को बर्बाद किया है और इसे इस देश से आर्थिक अपराधी घोषित किया है। अब वो भारतीय लोकतंत्र को तोड़ना चाहता है। उसके बयानों से साफ है कि उसने मोदी की को टारगेट करने के लिए एक बिलियन डॉलर देने को कहा है। मोदी ने कहा है कि आलोचना तो स्वीकार करते हैं लेकिन भारत को निशाना बनाने की कोशिश बर्दाश्त नहीं है। अब ये जो पूरा मसला है, ये पूरा मसला एक ऐसे मकाम पे आकर खड़ा हो गया है जहां ये सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि पहले बीबीसी की फिल्म, उसके बाद अडानी का ये स्टॉक का गिरना, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट, ये एक अंतर्राष्ट्रीय साजिश है और ये अंतर्राष्ट्रीय साजिश दरअसल नरेंद्र मोदी की सरकार को डिस्टेबलाइज करना चाहती है। इस बात पे कितना दम है, कितना दम नहीं है, इसके कितने पहलू हैं, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त कुछ खास मेहमान हमारे साथ इस वक्त मौजूद है देश के बहुत ही वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी और ईमानदार आईपीएस अधिकारी माने जाने वाले यशोवर्धन आजाद साहब। दरअसल वो अभी नेटवर्क से बाहर हो गए, उनको दोबारा हम लाने की कोशिश करेंगे। आ, सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील दिनेश द्विवेदी जी, सीएनबीसी आवाज के संपादक आलोक जोशी और विनय तिवारी जी हैं जो इंडिया टुडे और सीएनएन आईबीएन, साथ ही साथ मिरर नाउ के मैनेजिंग एडिटर हैं। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आलोक जी, आप ये जो जॉर्ज सोरोस का जो बयान आया है, जॉर्ज सोरोस वैसे तो बड़े कंट्रोवर्शियल आदमी है, आ, लेकिन उनके इस बयान को आप पहली बार किस नजर से देखते हैं?
आलोक,
देखिए आशुतोष, आपने स्मृति ईरानी के बयान का जिक्र कर दिया, तो आपको मेरा ख्याल है जयराम रमेश के बयान का भी जिक्र करना चाहिए। उनका कहना है कि ये जो मसला है ये भारत का मसला है और ये भारत के लोग आपस में सुलझा लेंगे, इसमें जॉर्ज सोरोस को पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये पॉलिटिकल जवाब है। मेरा मानना है कि जॉर्ज सोरोस को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए, स्मृति ईरानी कह रही हैं, मैं उनसे पूरी तरह सहमत हूं। और मुंह तोड़ जवाब देने का सबसे अच्छा तरीका यह था कि भारत सरकार उस मसले की बहुत तेजी से जांच कराए और उस मसले में दूध का दूध पानी का पानी कर दे, जिस बात को लेकर वो ये सवाल उठा रहे हैं। तो अगर वो सवाल अभी तक बना हुआ है, आज सुप्रीम कोर्ट में मामला पहुंचा जहां केंद्र सरकार एक बंद लिफाफा लेके गई, उन वकील सॉलिसिटर जनरल, और सुप्रीम कोर्ट ने उस बंद लिफाफे को कहा कि नहीं, इसको हम स्वीकार नहीं करते हैं, हम आपकी या किसी की भी बताई हुई कमेटी नहीं बैठाएंगे, हम इस पर एक एक्सपर्ट कमेटी बनाना चाहते हैं। बात यहां तक आए, यही अपने आप में चिंता का विषय है। और अब मेरा दूसरा उस पर विषय है कि जॉर्ज सोरोस कौन है, क्या है, कहां से आए, किसको पैसा दिया, ये सारे सवाल क्यों उठ रहे हैं? ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं कि आपने एक बुनियादी सवाल का जवाब देने की कोई कोशिश नहीं की। जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी उस वक्त भी आप, हिंडनबर्ग कौन है, हिंडनबर्ग शॉर्ट सेलर है, हिंडनबर्ग हिंडनबर्ग कुछ भी हो, उसने आपकी व्यवस्था पर, आपकी एक कंपनी और उसके साथ आपके आर्थिक प्रणाली के तमाम संस्थानों के रिश्तों पर सवाल उठाए थे। तो उन सवालों की अगर जांच हो रही होती, जांच हो गई होती, अब तक कुछ सामने आ गया होता, तो फिर आज जॉर्ज सोरोस किस मुंह से ये बात कहते कि ये सवाल, वो जो बात उन्होंने कही है कि अडानी पर ऐसे आरोप लगे हैं, अडानी के शेयर गिर गए हैं, अडानी बाजार से पैसा नहीं उठा पाए और मोदी और अडानी के रिश्ते हैं और ये आपस में, इनके हित आपस में जुड़े हुए हैं, इंटरमिंगल्ड, इंटरमिंगल्ड मतलब गुंथे हुए हैं। तो ये इसका यहां तक की नौबत आती नहीं। ये तो और जॉर्ज सोरोस जो कह रहे हैं, स्मृति ईरानी जिस तेजी से निकल के आई और उन्होंने उसका जवाब देने की कोशिश की और पूरे भारत से आह्वान किया कि सब मिलकर जवाब दे दो। भाई इसी तरह का जवाब आप हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पे आपने क्यों नहीं दिया? 24 जनवरी को रिपोर्ट आई थी, आज तक भारत सरकार की तरफ से किसने उस पर मुंह खोला है? कहिए कि रिपोर्ट सरासर गलत है, झूठ है, इसमें कोई तथ्य नहीं है, कहिए कि हम इसकी जांच करवा रहे हैं, वो सब आप नहीं कहेंगे। आज जॉर्ज सोरोस ने जो कहा है उस पर आप खड़े हो गए कि ये इनका एजेंट, उनका एजेंट है।
आलोक, आलोक।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।